अस्सलाम वालेकुम जी, Hasan Shariq, regulated Canadian immigration consultant, एक और वीडियो के साथ आप सबकी खिदमत में हाज़िर, इस उम्मीद के साथ कि आप और आपकी फैमिलीज़ जहाँ भी हैं खैरियत से हैं, specially in these tough times that we have right now. आज की वीडियो के अंदर मैं Express entry से रिलेटेड कुछ ऐसे क्वेश्चंस और क्वेरीज हैं जो कि आंसर करूंगा, जिनके एक्सप्लेनेशन दूंगा, which myself and my staff feel कि ये हमें बड़े रेगुलर क्वेश्चंस हैं, सो एफ ए क्यूज़ एक तरह से हैं। Um, तो I thought कि इनके बारे में एक वीडियो के अंदर थोड़ी एक्सप्लेनेशन देंगे तो वो अपलोड कर दूं ताकि जो भी लोग इसमें इंटरेस्टेड हों वो फिर इन इन वीडियोस को देख के तो इसकी बेसिक एक्सप्लेनेशन ले सकें। सो, सबसे पहले लोगों का, वो लोग जो कि मैरिड हैं um, और वो Express entry के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उनका एक बड़ा रेगुलर एक क्वेश्चन होता है कि <clears throat> किसने प्राइमरी applicant बनना है और uh, किसने सेकेंडरी applicant बनना है। तो देखें, अगर आप मैरिड हैं और आप एज मैरिड अप्लाई कर रहे हैं तो आपके लिए ये असर्टन करना कि अगर हम Express entry को देख रहे हैं और हम फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम को देख रहे हैं या हम जो और पी एन पीज़ हैं लाइक ओंटारियो का पी एन पी है, अल्बर्टा का पी एन पी है जो सी आर एस बेस पे चलते हैं, अगर हम उसके लिए अप्लाई करें तो डेफिनेटली हम ये देखेंगे कि किसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है to score a better C R S. So आप दोनों में से जो भी बेहतर सी आर एस स्कोर कर सकता है वो प्राइमरी applicant होगा और दूसरा जो है वो साथ एज डिपेंडेंट हो सकता है। जी, तो एक बड़ा कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन कि अगर मैरिड कपल है जो कि अप्लाई कर रहे हैं या इंटरेस्टेड हैं इन Express entry, तो लोगों का सवाल ये होता है कि IELTS क्या दोनों ने देना है, लाइक जो आपके सेकेंडरी applicant हैं या आपका जो डिपेंडेंट स्पाउस है उन्होंने IELTS ECA देना है या नहीं देना, और देना अगर है तो उसके साथ क्वेश्चन होता है कि उन्होंने भी सी एल बी नाइन या C L B eight score करना है। सो सबसे पहले देखें, अगर आप Express entry के लिए अप्लाई कर रहे हैं और मोस्ट ऑफ you जो कि ऑफ शोर हैं वो फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम को अगर देख रहे हैं तो प्राइमरी applicant जो है उसके लिए IELTS देना मैंडेटरी है, IELTS देना और ECA करवाना, ठीक है जी। और उसके लिए फॉर इंस्टेंस जिस तरह आजकल के कट ऑफ्स हैं तो जो हाई स्कोर आपने हाई सी आर एस अचीव करना है तो सी एल बी नाइन स्कोर करना ज़रूरी है। सो प्राइमरी applicant के लिए तो ये ज़रूरी है। अगर आप मैरिड हैं and you have a dependent spouse तो उनके लिए मैंडेटरी नहीं है।
वो अगर IELTS दें और अपनी qualification का ECA करवाएं तो definitely that can add some points, और उसका बेनिफिट भी होता है because married applicant को हर फैक्टर के पॉइंट्स कम मिलते हैं। लेकिन उनके लिए IELTS देना, ECA करवाना is not mandatory. अगर आपका स्कोर उसके बगैर मीटअप हो, हो जाता है तो they can, तो you can put up your joint application without ECA या IELTS. ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि अगर उन्होंने अपना ECA करवाना है या IELTS देना भी है तो उनके लिए मैंडेटरी नहीं है CLB 9 लेना। सो फॉर इंस्टेंस अगर आपके स्पाउस um, ने IELTS दिया और उनका डिफरेंट CLB levels आए इन ईच मॉड्यूल, तो हर मॉड्यूल का अलहदा अलहदा स्कोर जो है उसकी बेस पे कुछ पॉइंट्स ऐड हो जाएंगे और उनके लिए ये CLB 9 की रिक्वायरमेंट नहीं है, ये प्राइमरी applicant के लिए होती है। इसी तरह जो ECA है, ECA again it doesn't matter कि उनकी qualification क्या है, अगर प्राइमरी applicant की मास्टर्स लेवल qualification है तो वो उसका बेनिफिट लेंगे, लेकिन जो स्पाउस है जो कि सेकेंडरी applicant है uh, वो उनकी जो भी qualification है, फॉर इंस्टेंस अगर उन्होंने दो साल का की ग्रेजुएशन की हुई है, उन्होंने मास्टर्स किया हुआ है, उन्होंने इंटरमीडिएट किया हुआ है, ठीक है, वो उसका ECA करवा लेंगे और या लेंगी और उसके पॉइंट्स उनके ऐड हो जाएंगे। Another common question uh, that we get to have is um, कि आपने किस डिग्री का या किस qualification का ECA करवाना है। तो ज़हन में रखिए कि express entry के लिए और for most of the programs operated under Express Entry, जिनके अंदर नेमली अगर आपका federal skilled worker programme है, Canadian experience class है, federal skill trade programme है, वो ज़्यादातर लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा जो मेरी ऑडियंस है इन वीडियोस की। और उसके साथ साथ जो आपका OINP है और जो अल्बर्टा का प्रोग्राम है, इन सब प्रोग्राम्स के लिए the requirement is that you need to have your highest level of qualification assessed through ECA. So आपकी जो हाईएस्ट एजुकेशन है, जो टॉप qualification है, उसका ECA आपने करवाना होता है। सो, अगर आपने फॉर इंस्टेंस चार साल का बैचलर्स किया हुआ है और उसके बाद एक साल का मास्टर्स किया हुआ है या दो साल का मास्टर्स किया हुआ है, तो अगर आप सिर्फ मास्टर्स का ECA करवा लें तो this is fine enough, आपको कोई ज़रूरत नहीं है बैचलर्स का ECA करवाने के लिए। अच्छा, ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि कुछ बॉडीज़ ऐसी हैं जो पर क्रेडेंशियल चार्ज करती हैं, तो अगर आप अपनी कॉस्ट सेव करना चाहते हैं और आप अपनी टॉप डिग्री का ECA करवाना चाहते हैं तो फेयर इनफ।
Um, यहाँ पे ये बात ज़रूर ज़हन में रखिएगा कि अगर आप प्रोविंशियल नॉमिनेशंस को देख रहे हैं तो there are few PNP programs. One of the examples SINP, Saskatchewan का जो इमिग्रेंट नॉमिनेशन प्रोग्राम है, दे वांट कि आपका जो ECA हुआ वो उसके अंदर आपकी हाईएस्ट डिग्री और उससे पीछे की भी बैचलर्स एंड ऑनवर्ड्स की डिग्रीज उसमें मेंशन ज़रूर हुई हुई हों, ठीक है। तो उस केस में फिर आपको अपनी मल्टीपल डिग्रीज का ECA करवाना पड़ेगा। But federal skilled worker program के लिए, OINP के लिए, अल्बर्टा के लिए and most of the immigration programs जिनको IRCC डील करती है, it is your highest level of qualification जिसका ECA होना ज़रूरी है। Another common question, um, so because a lot of applicants uh, जिनको मैं डील करता हूँ वो Pakistan, India, South Asian background से हैं, तो बहुत सारे लोग कई दफ़ा ये क्वेश्चन करते हैं कि हम if they are studying in say Australia और यूके, तो वो कहते हैं कि जी हमें वो डिग्रीज़ भी उनकी भी उनका भी ECA चाहिए। आपकी कोई भी नॉन कैनेडियन एजुकेशन उसका आपने ECA करवाना है। सो वो दुनिया में आपने कहीं से ली है, आपने पाकिस्तान से डिग्री ली है, आपने इंडिया से डिग्री ली है, बांग्लादेश से ली है, दुबई से ली है, यूएसए से ली है, as long as it is non Canadian education उसका ECA करवाना ज़रूरी है। अनदर कॉमन क्वेश्चन जो कि बहुत सारे लोगों से बड़ा फ्रीक्वेंटली आता है वो है कि हम लोग ये कहते हैं कि जी मेरे कोई एलिजिबल रिलेटिव्स हैं जो कि कनाडा के अंदर हैं, परमानेंट रेजिडेंट हैं या सिटीज़न हैं, उनके किस तरह मुझे पॉइंट्स मिल सकते हैं। कीप इन माइंड कि Express entry के लिए आपको सिर्फ अपने सिबलिंग्स, अपने बहन भाई जो हैं उनके पॉइंट्स मिल सकते हैं अगर वो कनाडा के परमानेंट रेजिडेंट या सिटीज़न हैं और उनका एक्टिव रेजिडेंसी कनाडा में है। सो, अगर वो फॉर इंस्टेंस सिटीज़न है और वो कनाडा के अंदर रेजिडेंट ही नहीं है तो फिर this will not fetch you points, क्योंकि आपको जब आप डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं तो आपको एविडेंस प्रोवाइड करना होता है कि they are actively residing in Canada. आपके कज़न्स, आपके आंट्स एंड अंकल्स, आपकी एक्सटेंडेड फैमिली, ये आपको कोई पॉइंट्स नहीं दे सकते। आपके कोई फ्रेंड्स ये आपको Express entry के लिए पॉइंट्स नहीं दे सकते। कुछ प्रोविंशियल नॉमिनेशन प्रोग्राम्स के लिए आपको एक्सटेंडेड फैमिली के, एक्सटेंडेड फैमिली में I would say like uncles and aunts, extended family का वर्ड नहीं यूज़ करना चाहिए, uh, फिर भी आपकी क्लोज फैमिली ही, आपके ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, पेरेंट्स, आपके रियल अंकल्स एंड आंट्स, कुछ प्रोविंशियल नॉमिनेशन के केसेस के अंदर वो आपको कुछ बेनिफिट्स या कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स दे सकते हैं।
बट express entry के लिए नहीं। यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंटली मेंशन करता जाऊँ because I mention PNP कि आपको पॉइंट्स उस पर्टिकुलर प्रोविंस की पीएनपी के लिए तब मिलेंगे रिलेटिव्स की सूरत में कि अगर आपके वो एलिजिबल रिलेटिव्स उस प्रोविंस के अंदर रिजाइड कर रहे हैं। अगर आपके क्लोज रिलेटिव्स लाइक आपके सिबलिंग्स उस प्रोविंस में नहीं रिजाइड कर रहे, किसी और प्रोविंस में है जिसकी पीएनपी के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो you have to tackle this very tactfully because ये एट टाइम्स डाउट क्रिएट कर सकता है in the eyes of the provincial immigration department कि अगर आपके close relatives like your siblings are not in the same province, so आप लॉन्ग टर्म शायद उस प्रोविंस के अंदर रिजाइड ना करें and your intention to reside in that particular province might not be a genuine one. तो इसको थोड़ा सा डील करना पड़ता है। Coming back to the original topic, express entry के लिए आपके siblings are are the ones, are the relatives जो आपको पॉइंट्स दिलवा सकते हैं।